नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल tiwari jyoti में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं कि अगर आप अपने sapne mein shiv parivar को देखते हैं तो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों, अक्सर हम रोजाना कोई ना कोई सपना देखते हैं। कुछ सपने हमें शुभ फल देते हैं तो कुछ सपने हमें अशुभ फल देखते हैं, लेकिन दोनों ही सपनों का हमारे जीवन पर बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ता है। कभी-कभी हम अपने सपने में देवी देवताओं को भी देख लेते हैं, कभी-कभी हम श्री कृष्ण भगवान को देखते हैं तो कभी हनुमान जी को देखते हैं। हम जिनकी पूजा करते हैं कभी-कभी हम उन्हें भी अपने सपने में देख लेते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपने अपने sapne mein shiv parivar को देखा है तो इसका क्या मतलब होता है। तो दोस्तों, स्वप्न ज्योतिष शास्त्र कहता है कि जो भी व्यक्ति, जो भी महिला अपने sapne mein shiv parivar को, पूरे परिवार को देखती है या फिर देखता है तो उसके आने वाले निकट समय में उसके जीवन में चल रही जो भी समस्याएं हैं अब वह दूर होंगी। साथ ही साथ परिवार में सुख शांति बढ़ने का संकेत होता है। अगर आप किसी बात को लेकर विचलित हैं या फिर आपके जीवन में जो समस्याएं चल रही हैं वह दूर नहीं हो रही हैं, तो इस स्वप्न को देखने के बाद आप निश्चिंत हो जाइए, आपके जीवन में खुशियां आएंगी और जो भी परेशानी है वो दूर हो जाएगी। लेकिन दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपने यह सपना देखा है तो जल्द से जल्द भगवान शिव की पूजा आराधना करना शुरू कर दे। भगवान शंकर के शिवलिंग पर जल चढ़ाएं, उन्हें बेलपत्र चढ़ाएं और उनसे प्रार्थना करें। ऐसा करने से आपके जीवन में हर तरह से मंगल होगा और आपका जीवन सुखमय और शांतिपूर्ण बना रहेगा। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जय शिव शंभू, जय महाकाल लिखकर जरूर बताएं।